चलिए अब बात कर लेते हैं कर्नाटक चुनाव को लेकर। कर्नाटक चुनाव के लिए बीजेपी ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, सीएम बोम्मई और पूर्व सीएम बीएस येदियुरप्पा ने पार्टी का विजन डॉक्यूमेंट प्रजा ध्वनि जारी किया है, जिसमें आधा लीटर मुफ्त दूध से लेकर समान नागरिक संहिता और एनआरसी का भी वादा है।
कर्नाटक में सत्ता बरकरार रखने की चुनौतियों से जूझ रही भारतीय जनता पार्टी ने लोक लुभावन घोषणाओं का पिटारा खोल दिया है। मौजूदा मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई और पूर्व मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा की मौजूदगी में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कर्नाटक चुनाव को लेकर पार्टी का घोषणा पत्र जारी कर दिया। प्रजाध्वनि नाम से जारी बीजेपी के इस घोषणा पत्र में बीजेपी ने वादा किया है कि अगर पार्टी फिर सत्ता में वापसी करती है तो कर्नाटक में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होगा। अप्रवासियों को नागरिकता और एनसीआर लागू करने का वादा किया है। बीपीएल परिवार को रोज आधा किलो नंदिनी दूध दिया जाएगा। बीपीएल परिवार को हर साल 3 गैस सिलेंडर फ्री में दिए जाएंगे। सभी गरीबों को हर दिन 5 किलो अनाज मुफ्त दिया जाएगा। मुफ्त भोजन के लिए अटल आहार केंद्र खोले जाएंगे। 30 लाख महिलाओं के लिए फ्री बस पास मिलेगा। एससी एसटी महिलाओं के खाते में 10,000 रुपए फिक्स्ड डिपॉजिट किए जाएंगे। किसानों के लिए 30,000 करोड़ का फंड बनाया जाएगा। सभी वरिष्ठ नागरिकों का साल में एक मास्टर हेल्थ चेकअप मुफ्त किया जाएगा। राज्य के 10 लाख बेघर लोगों को रहने के लिए मकान दिए जाएंगे। शहरी गरीबों के लिए 5 लाख घर बनाए जाएंगे। शहरी गरीबों के लिए 5 लाख घर बनाए जाएंगे। आदि संगठनों पर बैन लगाने, गरीब परिवारों को तीर्थ यात्रा के लिए 25,000 रुपए की मदद का वादा भी किया है। लेकिन कांग्रेस ने बीजेपी की तमाम घोषणाओं को छलावा करार दिया है।
When Yediyurappa ji took over and later on Mr. Bommai continued, and when the baton was handed over to him, I can say that the Bharatiya Janata Party government converted the calamity into an opportunity. This manifesto has not been formulated, drafted, or the content has not been created in any air-conditioned room. A due exercise has been done.
Very good. They have covered all the points, all the women and farmers and all other community. It's very good manifesto. On that basis, we are going to win about 135 to 140 seats. We are going to form the next government also.
Goa में, यूपी में वादा किया, होली दीपावली में हम गैस सिलेंडर देंगे, वादा निभाया नहीं। आज यहाँ वादा मैंने सुना और कर दिया है, कर्नाटक के अंदर भी 3 सिलेंडर देंगे हम लोग। तो जो वादे निभा नहीं पाए हैं गोवा में, यूपी में, उन पर कौन विश्वास करेगा कि आप यहाँ दे पाओगे। और पूरा इनका स्पॉन्सर खेल था वो केजरीवाल जी का और अन्ना हजारे का खेल, आरएसएस और बीजेपी का स्पॉन्सर था वो। जिस प्रकार से इन्होंने देश को गुमराह किया लोगों को धर्म के नाम पर, वो कब तक काम चलेगा।
कांग्रेस का घोषणा पत्र मंगलवार को जारी होगा, लेकिन कांग्रेस ने वादा किया है कि अगर इस बार सूबे में पार्टी की सरकार बनी तो गृह लक्ष्मी हर घर की महिला प्रमुख को हर महीने 2000 रुपए, अन्न भाग्य प्रत्येक बीपीएल परिवार को हर महीने 10 किलो फ्री चावल, गृह ज्योति हर परिवार को हर महीने 200 यूनिट फ्री बिजली, युवा निधि हर ग्रेजुएट को हर महीने 3000 रुपए और डिप्लोमा होल्डर को 1500 रुपए। कर्नाटक के सरकारी बसों में महिलाओं के लिए मुफ्त सफर की सुविधा, आंगनबाड़ी की सैलरी बढ़ाकर 15,000 रुपए की जाएगी, मिनी आंगनबाड़ी की सैलरी बढ़ाकर 10,000 रुपए की जाएगी, आशा कर्मचारियों की सैलरी बढ़ाकर 8,000 रुपए की जाएगी, मिनी आंगनबाड़ी से रिटायरमेंट के बाद 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। कृषि निधि के तहत 5 साल में किसानों के कल्याण के लिए 1.5 लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। प्राकृतिक आपदा निधि के तहत किसानों के फसल के नुकसान की भरपाई के लिए 5,000 करोड़ दिए जाएंगे। नारियल की खेती करने वाले किसानों और दूसरे किसानों के लिए एमएसपी की गारंटी दी जाएगी। दूध उत्पादकों के लिए सब्सिडी की राशि बढ़ाकर 5 रुपए से 7 रुपए प्रति लीटर की जाएगी। कांग्रेस ने वादा किया है कि अगर पार्टी सत्ता में आई तो पंचवर्षीय योजना के तहत रोजगार पैदा करने पर फोकस करेगी। युवाओं के कौशल विकास के लिए बड़ी तादाद में आईटीआई और पॉलिटेक्निक कॉलेज खोलेगी। पूर्व प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा और पूर्व मुख्यमंत्री कुमार स्वामी की पार्टी जनता दल सेक्युलर ने 28 अप्रैल को ही अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया था। जनता घोषणा पत्र नाम से जारी जेडीएस के इस पिटारे में वादा किया गया है कि अगर राज्य में जेडीएस की सरकार बनी तो कर्नाटक मिल्क फेडरेशन के नंदनी ब्रांड को बचाया जाएगा, मुसलमानों को 4% आरक्षण बहाल किया जाएगा, किसानों को 24 घंटे बिजली दी जाएगी, खेतों की सिंचाई के लिए सोलर पंपसेट लगाए जाएंगे, किसानों से शादी करने वाली महिलाओं को 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। जेडीएस ने अपने घोषणा पत्र में कन्नड़ गौरव को मुद्दा बनाया है तो साथ ही मुफ्त की योजनाओं पर भी फोकस किया है। बीजेपी के घोषणा पत्र में जहां राष्ट्रवाद का तड़का दिख रहा है तो वहीं कांग्रेस ने गरीबों, किसानों, महिलाओं और नौजवानों का खास ख्याल रखा है।
कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने जो घोषणा पत्र जारी किया है उसमें हिंदुत्व के एजेंडे को भी रखा गया है, यानी यूसीसी और एनआरसी इसमें शामिल है। इसके साथ ही फ्री की रेवड़ी, यानी गरीबों के लिए फ्री की रेवड़ी के भी कई वादे किए गए हैं। जाहिर तौर पे समझा जा सकता है कि मोदी नीति के खिलाफ बीजेपी फ्री की रेवड़ी बांट रही है। इसका मतलब है कि कर्नाटक का अग्निपथ आसान नहीं है और कांग्रेस की फ्री की गारंटी के काट के तौर पर बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में हिंदुत्व और फ्री फ्री की जो रेवड़ी है उसका जिक्र किया है। कैमरामैन अभयनाथ के साथ कुमार गौरव, news 24।
और चलिए इसी के साथ रुक रहे एक छोटे से ब्रेक ले, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं, देखते रहिएगा news 24।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।